तो स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने जिस पे काम करना है that is called Gaussian mixture models. Gaussian जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि गॉशियन हर दफ़ा ही आ जाता है किसी न किसी एल्गोरिथम की शेप में, because this is something related to the normal distribution. अगर आपको नहीं पता तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है, जो डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से बेल कर्व बना रही हो, ठीक है, ये आपके सामने बेल कर्व आ रही है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन को इस तरीके से बेल कर्व बना रही हो तो उसे हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। तो उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ मैटर करती है वो हम देखेंगे। सबसे पहले तो इसका सेंटर मैटर करता है किसी भी एक डिस्ट्रीब्यूशन कर्व का, जिसे हम सेंट्रल टेंडेंसी भी बोलते हैं, इसको मीन भी कह सकते हैं हम इस वक्त, और मीडियन या बाकी सेंट्रल टेंडेंसीज भी होते हैं, but we will call it mean, ठीक है, ये होता है मीन। तो अगर हम मीन को सेंटर में रखें तो इसका मतलब है इसका वेरिएंस भी होगा जो लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट उस चीज को फैला रहा है। For example if this is mean, तो हमारे पास यहां से यहां तक इसका वेरिएंस भी फैला हुआ है, ठीक है। For example this one is also variance, this one is also variance, this one is also variance, ठीक है, जिसको हम फॉर एग्जांपल स्टैंडर्ड डेविएशन बोल सकते हैं या हम उसको वेरिएंस को वेरिएंस इस तरह की टर्म्स आती हैं वो हम बोल सकते हैं। फॉर नाउ अगर आप पूरे के पूरे डेटा को एक प्लेन में ऐसे सिंगल स्पेस के वन डायमेंशन प्लेन के अंदर प्लॉट करें ना, तो it will make a shape like this. एक का, दूसरे का गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशन, तीसरे की, चौथी, and so on and so forth. इसकी बेस पे अब अगर आप Clustering करें तो this is called Gaussian mixture model simply. वो कैसे? आप क्या करते हैं, जहां पे, क्योंकि डेंसिटी बेस्ड क्लस्टर है ना फिलहाल अगर हम देखें इसको, ठीक है, ये भी आपकी डेंसिटी को कैलकुलेट करता है। कैसे डेंसिटी को कैलकुलेट करता है? आपको पता है कि सेंटर का मतलब है कि यहाँ पे डेटा ज्यादा आ रहा है इस जगह पे, राइट, वहां पे डेंसिटी ज्यादा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम दो कर्व्स की ओवरलैप देखें, फॉर एग्जांपल एक पॉइंट यहाँ पे हमारे पास अननोन और एक पॉइंट यहाँ पे है, ठीक है, मैं पॉइंट्स को ऐसे लगा देता हूँ, एक ये है और एक ये है, हमारे पास दो पॉइंट्स हैं। अब हमारे पास एक की Gaussian distribution is something like this और दूसरी की इज समथिंग लाइक दिस। हम कैसे फाइंड आउट करते हैं कि ये वाला इस क्लस्टर का हिस्सा है या इस क्लस्टर का? Based on the distance from that point to the curve like this. ये डिस्टेंस हम फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। साफ पता चल रहा है कि इसका जो क्लस्टर है वो लेफ्ट साइड में बनेगा। क्यों? क्योंकि हंड्रेड में से तकरीबन सेवेंटी परसेंट जो डिस्टेंस इंक्रीज किया है वो इस साइड का किया है। So we can classify that point into left side of cluster. और अगर इसकी बात की जाए तो ये तो टोटल ही राइट साइड के क्लस्टर में जा रहा है, क्योंकि वहां पे डिस्टेंस अगर मेजर करें तो इसी का है, दूसरे का तो है ही नहीं है। तो अगर कोई पॉइंट यहां पे आ जाए या सेंटर में आ जाए तो इसका डिस्टेंस तकरीबन 50-50 दोनों का हो जाता है। For that we will see कि उसको कैसे डिफाइन करना है, but for the other thing is कि आप डिस्टेंस की बेस पे क्लस्टर्स को डिवाइड करें, ठीक है, from that X axis towards the curves जो आपकी बनी होती हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। तो बेसिकली इसी बेस पे ही ये सारे का सारा मॉडल, अ, जो है वो आपको Clustering करके दे देता है। अब ये देखने को बहुत आसान लग रहा है क्योंकि हमने इसको वन डायमेंशनल स्पेस पे ड्रॉ किया है, ठीक है। टू डी पे करें तो क्या होता है, आपके पास कुछ इस तरीके से ना रिंग टाइप बनते हैं, समथिंग लाइक दिस, और ये रिंग आपके पॉइंट्स को शो करते हैं कि यहाँ पे आपका पॉइंट है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। और ये जो सेंटर होती है ना किसी भी एक रिंग की, दिस इज द पीक जो ऊपर से आपको नजर आती है, ठीक है। फिर जो दूसरा रिंग है ये यहाँ पे इसकी चौड़ाई को शो कर रहा है। तीसरा रिंग जो है ये एट द एंड इसकी और चौड़ाई को शो कर रहा है। ये जितने रिंग ज्यादा चौड़े होते जाएंगे, वाइडर होते जाएंगे, उतनी ही आपकी कर्व वाइडर होती जाएगी, ठीक है। So that's how we represent the data in one dimension, जो हमने यहाँ पे अभी किया। तो अगर मैं इसके इर्द गिर्द रिंग डालूं तो कुछ इस तरीके से होंगे। यार इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, वो अक्सर औकात आप जाए ना मेलों में तो आपको वो ऐसे चूड़ियां सी देते हैं बड़े बड़े बनी हुई, तो आपने ऐसे जिस चीज पे आ गई वो आपकी चीज हो जाती है, ऐसे होता है ना। तो अगर उसी को आप एक ट्रैफिक वाली जो कोने होती हैं, ट्रैफिक वार्डन ने नहीं रखी होती कि यहां से नहीं गुजरना रेड कलर की, अगर उसके ऊपर इस, इस तरीके से वो रिंग डालें तो ये वही कॉन्सेप्ट है कि रिंग की चौड़ाई आपको बताती है कि कोन की चौड़ाई, यानी कि ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से मैच हो रही होगी। और यार यही कॉन्सेप्ट है सारा Gaussian Mixture Model का, और कुछ नहीं है। आप वन डायमेंशन जो है वो कोन को समझ लें, रिंग आपकी टू डायमेंशन है। और इसी को अगर थ्री डायमेंशन में लेके जाना है तो अगर आपके पास ओरिजिनल में कोन अवेलेबल है, कार्ड पे नहीं, अगर ये कार्ड वाली कोन है, मतलब एक तरफ से चपटी है, बिल्कुल चपटी है, तो वो क्या होगी, वो टू डायमेंशन है। अगर थ्री डी में आ तो वो असल कोन जो आप ले आए और उसके ऊपर चूड़ियां चढ़ाने लग जाए। So that's the example of one D, two D and three D cones, और उसकी बेस पे आप डेटा को डिफाइन करते हैं। अब यहां से आपको समझ आ गई होगी कि जो डेटा यहां पे लाई कर रहा है वो इसका मतलब है कि गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन के कोने पे आ रहा है, यानी कि बड़े रिंग वाला डेटा गॉसियन के कोने पे है, छोटे वाला डेटा पक्की बात है इसका क्लस्टर है। समझ आ गई? तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आपके पास टू डी शेप्स के अंदर गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन कभी आ जाए तो परेशान होने वाली तो बात ही नहीं है ना, और इसी के बेस पे क्लस्टर बनते हैं, ठीक है। अब आपका डेटा क्या करता है, आप अपने डेटा को टू डी स्पेस के अंदर ड्रॉ करते हैं based on these lengths of, uh, sorry radius और डायमीटर ऑफ दीज रिंग्स। ये वही रिंग हैं जो आप अगर किसी दरख्त की लकड़ी को काटें तो बीच में नजर आते हैं ना, जिससे आप उम्र का अंदाजा लगाते हैं। तो आप इसी, इन्हीं रिंग्स को तशबीह दे सकते हैं कि they can make a kind of peak like this. जो सेंटर में है they are like this much smaller, और इसका मतलब है कि ये मीन के पास है, यानी कि जो पॉइंट यहां पे आया वो इसी क्लस्टर का है, जो कोने पे आया वो इसका भी हो सकता है, वो किसी और क्लस्टर का भी हो सकता है। सही है, समझ आ गई बात की? ये वही चीज है, अगर हम बाकी पॉइंट्स की देखें तो ये हमारा डिस्टेंस भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। सो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट और यहाँ पे Clustering इसी बेस पे चलती है और Gaussian Mixture Model इसी बेस पे आपको रिजल्ट देते हैं, ठीक है। वो मैंने ट्राई की है आपको एक अच्छे तरीके से समझाने की। If you still have any question तो आप हमसे, तो आप अभी पूछ सकते हैं। अब आगे बात करते हैं। अक्सर औकात आपने Statistics में भी देखा है, जितनी हमने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की मत मारी है ना इस पूरे कोर्स में, शायद ही किसी चीज को ज्यादा पढ़ा हो, ठीक है। तो अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का हमें पता है ना कि कितने परसेंट डेटा हो तो वहां पे कितना आता है, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन वन है तो उसमें 95% डेटा है, so on and so forth, तो आप उस पर भी डिस्कशन कर सकते हैं। बट द पॉइंट इज, अगर ओवरलैपिंग आ जाए ना क्लस्टर, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन उनको भी सेपरेट कर देती है, यानी कि Gaussian mixture models overlapping clusters को भी, यानी कि जो आपस में घुले मिले होते हैं ना, उनको भी सेपरेट कर देते हैं। कैसे? वही मैंने आपको एग्जांपल दी, एक मैं बहुत अच्छी एक और एग्जांपल दे देता हूं कि एक पॉइंट अगर यहां पे आपके पास आया है ना, ठीक है, तो आप इसको रंग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये है पॉइंट, ये जितना ग्रीन के अंदर है उतना ग्रीन कलर का इसके अंदर रंग कर दें आप, लाइक दिस, कि ये इतना ग्रीन कलर का है, ठीक है। ये मैं बाहर को जा रहा हूं क्योंकि मेरे पास माउस पड़ा हुआ है इस वजह से, और जितना रेड में जा रहा है उतना रेड कलर कर दें। तो सिंपली हम अंदाजा लगा सकते हैं जिसका कलर ज्यादा है, यानी कि जितना डिस्टेंस है उस पॉइंट से उसका मीन का या आपके नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का, उस क्लस्टर में ये जाएगा। तो नंबर्स की गेम है, जो डिस्टेंस ज्यादा हुआ वो हमारा क्लस्टर है, जो डिस्टेंस कम हुआ वो हमारा क्लस्टर नहीं है। सिंपल Gaussian Mixture Model इसी थ्योरी पे काम करता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसको बड़ी डिटेल में देखते हैं। ये मैंने बड़ा आपको छोटा सा तारुफ करवाया कि कौन कौन से पैरामीटर्स होते हैं, इसके अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, ठीक है। ये Gaussian Mixture Model का टू ट्वेंटी नाइनटीन का ऑस्कर कैरास्को ने ये लिखा हुआ है ब्लॉग, इसमें कुछ गलतियां भी हैं and we are to find, we are going to find out those as well. मैं ब्लॉग्स को क्यों चूज कर रहा हूँ आजकल, उसकी रीजन ये है कि आपने अपना पोर्टफोलियो भी बनाना है एंड यू शुड नो कि ब्लॉग कैसे लिखे जाते हैं। सो, वो कहते हैं जो बंदा अच्छा रीडर होता है वही अच्छा राइटर बनता है, otherwise it's hard to read and write, ठीक है। करें जी स्टार्ट। आपको आता है ये सारा, मैंने आपको थ्योरी भी बता दी। अब लफ्जों की खेल में देखते हैं कि Gaussian Mixture Model क्या होता है, फिर मैं आपको एक व्हाइट बोर्ड पे समझाऊंगा।
सिंपली जब भी आपने कोई चीज लिखनी है ब्रॉड से नैरो की तरफ आना है। तो जब भी आपने कोई ब्लॉग लिखना है या अपना पोर्टफोलियो पे कोई चीज डालनी, ब्रॉड से नैरो स्टार्ट करें कि in the world of machine learning, ठीक है, फिर आप आएंगे सुपरवाइज अनसुपरवाइज होती है। The main difference between both lies in the nature of data as well as the approaches used to deal with it, ठीक है। डायरेक्ट तीसरी लाइन में वो गया Clustering पे। स्टार्ट कभी भी मेन टॉपिक से ना करें, थोड़ा सा बैकग्राउंड नॉलेज दें कि क्यों ये हो रहा है। फिर clustering is the unsupervised learning, same वही चीजें जो हमने बार बार डिस्कस की हैं। होता क्या है इसके अंदर, हमारा डेटा सेट कुछ कॉमन करेक्टरिस्टिक्स का होता है, तो उस डेटा सेट को जब हम उन कॉमन करेक्टरिस्टिक्स की बेस पे क्लासिफाई करते हैं एक या दो चीजों के दरमियान या ग्रुप्स के दरमियान, उसको हम Clustering बोलते हैं, ठीक है। मतलब ब्लू कलर को रेड कलर से अगर हम सेपरेट कर रहे हैं बेस्ड ऑन द करेक्टरिस्टिक्स, तो ये हमारी Clustering की एग्जांपल है, वो हमने कर ली। So how does it differ between these two things, अभी उस चीज को देखते हैं। Please note that we are now introducing some additional notions, notation, sorry. Here mu one and mu two are the centroids for each clusters, ठीक है। Mu one and mu two, आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं। साइंटिफिकली जो भी चीज सेंटर में होती है उसे म्यू भी कह देते हैं और उसी को हम मीन भी बोलते हैं। अगर देखा जाए सभी का मीन जो है वो सेंटर में आता है। Gaussian Mixture Model के अंदर भी हमने यही रखा, mu one, mu two, mu three, mu four, ठीक है। अब आगे चलते हैं। Of each cluster and R parameters then identify each of these. A popular clustering algorithm is known as k-means, which will follow an iterative approach, जो हमने सारा पढ़ लिया हुआ है, उसमें सेंट्रॉइड्स होते हैं, so on and so forth, यहाँ पे वही लिखा हुआ है, ठीक है। The latter are labeled as the part of cluster that is defined by their closest centroid. हमने k-means clustering पढ़ी, उसने बता दिया कि जी k-means की बेस में हम ये कर सकते हैं, और हम बार-बार ये काम करते रहते हैं until unless सारे के सारे क्लस्टर्स हमारे पास आ जाएं, ठीक है। One important characteristic of k-mean cluster is a hard clustering method, which means that it will associate each point to one and only one cluster. ठीक है, एक पॉइंट को एक ही क्लस्टर में वो लेके आएगा। This is called hard clustering. एक होती है सॉफ्ट Clustering, उसके बारे में भी हम देखेंगे। अगर आपको नहीं पता तो ये कीवर्ड लिख लें, तो इसको भी हम सर्च करते हैं। A limitation to this approach is that there is no uncertainty measure or probability that tells us how much a data point is associated with a specific cluster. कुछ समझ आई बात की k-means की लिमिटेशन क्या है कि वो वेरिएंस नहीं हमें देता। मतलब क्या, अगर एक क्लस्टर के अंदर कोई चीज आ गई है तो वो ये नहीं हमें बताता कितने फीसद ये इसके साथ बिलोंग करता है, वो उठा के डाल देता है बस इसी का।
समझ आई बात की, जो यहाँ पे बात वो समझाना चाह रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ, हार्ड Clustering का मतलब ये है कि सख्त लौंडे वाला क्लस्टर, यानी कि वो सख्ती से कहता है ले अभी यही काम होना है, इससे आगे कुछ नहीं, ठीक है। And then so what about using a soft clustering instead of hard one? This is exactly Gaussian mixture models. Soft one क्या होता है, वो कहता है अच्छा बताओ भाई कहाँ पे जाना है, बच्चा कहने लग जाता है नहीं जी लेफ्ट साइड पे, दिल तो कर रहा होगा ना तुम्हारा राइट पे भी, हाँ जी कर रहा है, लेकिन सत्तर फीसद मेरा इस साइड पे कर रहा है, तीस फीसद इस साइड पे कर रहा है। तो वो उस बेस पे कैलकुलेशन करना, यानी कि सॉफ्ट हार्टेड हो गया, सख्ती से नहीं कि नहीं तुमने इधर ही जाना है, या इधर जाओ या छोड़ के घर जाओ। तो अगर आप सॉफ्ट Clustering की बात करें तो सॉफ्ट Clustering वो है जो आपको एक हार्ड Clustering के बजाय चूज करने में हेल्प करे कि किस साइड पे इसके जाना ज्यादा बनता है, ठीक है। और इसी वजह से इसको GMM बोलते हैं, Gaussian Mixture Models है, यानी कि मिक्स करता है गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशंस को at one plane. Let's now discuss the method further. समझ आ गई हार्ड एंड सॉफ्ट की, ठीक है। हार्ड Clustering वो है जो उठा के मुंह जो मर्जी कर दे। Let's move towards. A Gaussian mixture is a function that comprises of several Gaussians. मैंने आपको पहले बता दिया कि खिचड़ी of many normal distributions is called Gaussian mixture models. Each identified by k, यानी कि एक से लेके k तक, ठीक है, summation of one to something, where k is the number of clusters of our data set, सही है। और जितने भी क्लस्टर्स होंगे उतनी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशंस होंगी सिंपली, सही है। Each Gaussian K is the mixture of comprised of the following parameters. कौन कौन सा? म्यू है, मीन जो मैंने आपको पहले बता दिया, और आपको भी पता है a covariance that defines its width, वो भी मैंने आपको बता दिया जिसको हमने स्टैंडर्ड डेविएशन बोला, ठीक है। This would equivalent to the dimension of an, an ellipsoid in the multivariate scenario. We will see that in multivariate scenario, but for now we know that एक का मीन होता है और उसका डिस्पर्शन होता है जो साइडों पे फैला होता है, ठीक है। Then a mixing probability, इसको हम क्या बोलते हैं इस साइन को? क्यों भाई इसको क्या बोलते हैं? पाई। और इसकी वैल्यू क्या होती है? बाई बटे सात, three point one four two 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 बढ़ती जाती है, बहुत आगे तक जाती है, ठीक है। That defines how big और small the Gaussian function will be. Pi कहां पे यूज की जाती है, कोई आइडिया है? कब कब पाई हमारे दिमाग में आती है कि अब पाई का यूज होगा? पाई आर स्क्वायर आपने सुना होगा। इसके अलावा स्फीयर वगैरह के लिए, सर्कल वगैरह के लिए, ऐसे ही है। तो जो मैंने आपको त्रिकोण की एग्जांपल दी है वो याद रहेगी। नाउ वी विल सी कि पाई कैसे यहाँ पे यूज होती है, ठीक है। पहले याद रखें, let's now illustrate these parameters graphically. मैंने आपको बता दिया mu one, mu two, mu three, फिर उनका जो डिस्टेंस है, ठीक है, from one to another one. समझ आ गई बात की? अब आगे मूव करते हैं। ये कुछ उसने इक्वेशन बताई हुई है बाकायदा कि ये भी हो सकता है इस तरीके से मैथमेटिकल बैकग्राउंड के बेस पे। Here we can see that there are three Gaussian functions, hence k कितना हो गया हमारे पास? थ्री। गॉसियन फंक्शंस का मतलब ये है कि हमारे पास तीन गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशंस बन रही हैं, तीन गॉसियन फंक्शंस हैं, ठीक है। और पाई क्या है? पाई यहाँ पे बताई गई थी हाउ बिग और स्मॉल इज द गॉसियन। तो यहाँ पे पाई ही डिफाइन कर रहा है कि यहाँ पे ये वाला फंक्शन बड़ा क्यों है और ब्लू वाला छोटा क्यों है, ठीक है। अगर हम इसको देखें, Gaussian explains the data contain in each of the three clusters available. The mixing coefficients are themselves probabilities and must meet the condition. ठीक है, अब आगे चलते हैं। ये जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं ना, इसको आपने कुछ इस तरीके से सोचना है। ये जो मैंने आपको पहले लाइनें बना के दी थी, ठीक है, ये अगर आप ऊपर खड़े होके देखें ना, मतलब इसके ऊपर खड़े हुए हैं यहाँ पे आप, और ऊपर से नीचे को देख रहे हैं अपनी डिस्ट्रीब्यूशन को, that's, that's why it's being used here कि कितना उसकी लंबाई ज्यादा होनी है और कितना उसने नीचे को जाना बेस्ड ऑन दीज सर्कल्स। तो पाई हमें बताएगी ना, क्योंकि पाई सर्कल्स में यूज होता है। समझ आ रही बात की कि पाई क्यों हमें बताएगी? अगर आप इसमें देखेंगे इधर तो पाई पाई कुछ नहीं है, ठीक है, बट द जो concept behind Gaussian mixture model is to draw these kind of circles जो आपको एट द एंड यही वाली शेप देते हैं, but based on the circle का जो आपका डायामीटर वगैरह होता है। ओके, तो इक्वेशन ये आपके सामने लिखी हुई है, आप इसको डिटेल में देख भी सकते हैं, but I would suggest directly go towards कि ये Gaussian Mixture Model हमें कैसे ये सारा कुछ बना के देता है और डेटा किस तरीके से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। सिंपली इसके अंदर होता क्या है, mathematics को देख के आप परेशान होंगे, I know that, don't worry. यहाँ पे जो हमारे पास ये है, ये क्या चीज है, अगर कोई देख के अंदाजा लगा के बता सके कि इस तरीके का काम हमने एक और जगह भी किया था। चलें इसको देख लेते हैं।
बेस थ्योरम याद है? तो जब भी प्रोबेबिलिटी की बात होगी तो वहां पे बेस थ्योरम लगेगा, जिसको बेजियन मॉडल भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे भी प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट होती हैं और प्रोबेबिलिटीज की बेस पे बताया जाता है कि ये किस क्लस्टर में जाने के चांसेस ज्यादा हैं। यानी कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, आपके पास टोटल प्रोबेबिलिटी है one to go into red cluster, और अगर इसी को येलो में जाने की कर दें तो ये भी टोटल प्रोबेबिलिटी वन है। लेकिन अगर कुछ प्रोबेबिलिटी इसकी आ जाती पॉइंट थ्री, तो जाहिर बात है इस साइड पे सिर्फ रेड क्लस्टर बचा हुआ है तो इसकी हो जाएगी point seven. So this is how you calculate the probability based on the overlap of each Gaussian distribution, ठीक है, जो यहां पे ओवरलैप हो रहा है। तो इस वजह से इसके अंदर प्रोबेबिलिटी का रोल है, लाइक this one. यहां पे अगर कोई पॉइंट आ रहा है तो ये क्यों ग्रीन में जा रहा है और क्यों ब्लू में नहीं जा रहा? अगर ये ब्लू में है तो ये क्यों ब्लू में है? उसकी रीजन ये है कि डिस्टेंस की बेस पे आपकी प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट होती है, राइट? ओके, जाहिर बात है ये जितना भी काम है ये मैथमेटिशियंस का काम है बेसिकली, और इसी के ऊपर ये सारा खुद से बना के भी करते हैं। खैर, अब एक और चीज आपको बताता हूं अभी कि अक्सर औकात आपने देखा होगा कि जब भी आप कोई एल्गोरिथम लगा रहे होते हैं, लोग ये इस तरीके से कोई फंक्शन डिफाइन करने बैठ जाते हैं। एडवांस स्टेजेस पे अगर आप चाहें, देखा होगा आपने कि वो क्या करते हैं, अपने पूरी के पूरी एक पाइपलाइन का एक फंक्शन सा डिफाइन कर लेते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक्स रखना है और सारे के सारा पाइपलाइन लग जानी है। So you can do that one as well. अगर थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाए ना तो वो ट्रेडिशनल बातें छोड़ दें आप, आप थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएं कि इनिशियलाइज क्लस्टर या फॉर एग्जांपल आपने पूरी पाइपलाइन बनानी है ना, तो एक फंक्शन के अंदर उसे डिफाइन कर लें ताकि फ्यूचर के अंदर बार बार जब उसे फिट करें, प्रेडिक्ट करें तो आप उसे यूज करें। जारी बात है कोड आप खुद से नहीं करते, और आपने देखा होगा आजकल कोडिंग पे हम प्रैक्टिस भी कम कर रहे हैं। रीजन ये है कि दुनिया चेंज हो रही है भाई, सीधी सी बात है। कोड आपको बने बनाए मिल जाने, if you don't know the theory behind it, it would be difficult. और रही बात Gaussian Mixture Model की, ये आपने पहले से पढ़ा हुआ है, सो you should know कि किस तरीके से इस मॉडल के पैरामीटर्स को हम चेक करते हैं। अब ये जो क्लस्टर्स हमारे पास दायरे आ रहे हैं, ये आपको कुछ तो बता रहे हैं ना कि ये चल क्या रहा है यहाँ पे, इनकी समझ आ रही है कि ये जो आ रहा है हमारे पास, ये Clustering जो बने हुए हैं हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म के, और बाकायदा ये जिफ फाइल है, आई थिंक सो यस। यहाँ पे आप चेक कर रहे हैं कि ये वाला जो क्लस्टर है इसकी जो पीक है ये डिफ्रेंसिएशन की बेस पे यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन यहाँ पे जा रही है, स्टैंडर्ड में इसका मीन है, इसी वजह से वहां से लाइट होता जा रहा है कलर, ठीक है, इस साइड पे।
लेकिन ये स्टार्टिंग पॉइंट कहीं से होता है, फिर सेंट्राइड को सेट करते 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 फिर ये आगे चलता रहता है, और एट द एंड ये हमारे पास इसी वजह से सॉफ्ट कोर पॉलिसी है। बाकी जारी बात है Gaussian Mixture Models की और भी काफ़ी चीज़ें हैं जो हमने मेंटेन करनी होती हैं। तो इसके पैरामीटर कौन कौन से होंगे जो हम सेट करेंगे उसके ऊपर हम आते हैं। आप जी आपने भी पढ़ा Gaussian Mixture Model, और ये जो है ये वाला मैं आपको सेंड भी कर देता हूँ अभी। Mathematics जो है, ये जो ब्लॉग मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है ना, ये प्योर मैथमेटिशियन या स्टैटिस्टिशियंस का काम है। जो बेसिक डेटा साइंटिस्ट पढ़ने वाले लोग हैं वो उनको अभी फिलहाल इसकी जरूरत नहीं है इतनी हार्ड कोर थ्योरी में जाने की। जी पैरामीटर्स कौन कौन से होंगे? चाह दी मत वाली हाइपर पैरामीटर वो जो हम ट्यून कर सकें। तो अगर आप साइकिट लर्न के अंदर जाएं तो वहां पे आप देख सकते हैं, अगर सिंपली आप लिखें Gaussian Mixture Models और उसके हाइपर पैरामीटर्स आप चेक करें तो वहां से भी आपके पास आ सकते हैं साइकिट लर्न के ऊपर। नहीं तो दूसरा तरीका कार ये है, आपके सामने मैं आपको दिखा देता हूँ। सिंपली आप Gaussian Mixture Model को इंपोर्ट करें। ब्लॉब्स जो हैं ये बेसिकली क्लस्टर्स का डेटा है, मैं फिर बता रहा हूँ, परेशान नहीं होना इससे, ये खुद से बनाए हैं कि ये क्लस्टर हैं भाई, हमें पता है कि ये क्लस्टर है, ठीक है। तो Gaussian Mixture Model आप लगाएं, एन कंपोनेंट आप बता दें, ठीक है, ये फोर है, आप इनको बढ़ाते जाएंगे तो आपके पास डेटा डिफरेंट आता जाएगा। एंड एट द एंड आपके पास ये पैरामीटर्स हैं। अगर आपको ना समझ आए कि पैरामीटर्स कौन कौन से हैं, then you can take those parameters from the model, ठीक है, डायरेक्टली आपको पता चल जाएंगे। और अगर ये ना समझ लगे कि कोवेरियंस टाइप क्या हम ले रहे हैं, कितनी ले रहे हैं, कितने परसेंट की कोवेरियंस ले रहे हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसकी बेस पे आपका डिसाइड होना है कि इस सर्कल की प्रोबेबिलिटी कितनी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोवेरियंस टाइप फुल ली है। <clears throat> तो आप चेक करें हमारा डेटा फौरन चेंज हो रहा है। अगर मैं इसकी रैंडम स्टेट भी ट्वेंटी फोर्टी टू कर दूं तो रैंडम स्टेट फोर्टी टू जीरो भी कर सकते हैं, यू नो दैट। और यहाँ से मैं फुल को हटा देता हूँ तो इसका डिफॉल्ट जो है वो फुल चल रहा है, ठीक है। फुल का मतलब ये है कि कोवेरियंस अगर एक Gaussian Mixture Model का आ रहा है तो कितने परसेंट डेटा वहां से प्रोबेबिलिटी में लेना है। बल्कि बेहतर ये है कि मैं आपको ये दिखा ही दूं एक दफा कि ये फुल का मतलब क्या है हमारे पास, क्योंकि ये ऐसा पॉइंट है जो बाद में मसला कर सकता है। यहाँ पे ये स्क्रीन आपको नजर आ रही है दोबारा से, ठीक है। अगर मैं अपने पास कोवेरियंस यानी कि जो हमारे पास वेरिएशन आ रही है यहां से यहां तक टोटल ओवरऑल होती है, ये हमारे पास एक डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से बनती है और मीन से लास्ट तक का डिस्टेंस जो है उसकी वेरिएशन होती है, ठीक है, यहां से यहां तक। और आपने देखा होगा कि अक्सर औकात आप पूरे का पूरा वेरिएंस नहीं लेते, you divide that into either in standard deviation, standard error, या आप इसको कोवेरियंस के बेस पे ले लेते हैं। जहां पे आपका डेटा ज्यादा लाइक करता है आप उसको कंट्रोल में रखते हैं, बाकी को कहते हैं कि ये एरर के भी चांसेस हो सकते थे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं इतना डेटा रख रहा हूँ, ठीक है, कोवेरियंस के अंदर, और बाकी मैं कह रहा हूँ कि ये नहीं रख रहा, so there are more chances के ब्लू वाला पॉइंट ले जाएगा यहाँ से, ठीक है। ये कैलकुलेशन हमें बताएगी बेसिकली, इस वजह से कोवेरियंस बताना है कि कितना लेना है ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। एंड यू शुड नो कि कोवेरियंस कितना रखना है। फॉर एग्जाम्पल यहां से इतना सा लिया गया है इस डायग्राम के अंदर, so the the points inside that area will belong to green one obviously, क्योंकि उसका डिस्टेंस वहां पे ज्यादा हो रहा होगा based on the other parameters as well. तो इस वजह से कोवेरियंस का हमें पता होना चाहिए कितना लेना है, and then there are other parameters जो भी मैंने आपको बताए। अब मैट्रिक्स कौन कौन से हैं इसके, उसके बारे में बात करते हैं जी। GMM के मैट्रिक्स कौन कौन से हैं? Clustering के मैट्रिक्स आपने गौर की है कि तकरीबन मिलते जुलते ही होते हैं, अगर नहीं की गौर तो अब कर लें, ठीक है। मैं इसकी कोडिंग इस वजह से नहीं दिखा रहा because this was your assignment, तो होपफुली आपने इस पे काम किया होगा, तो इट्स ईजियर, मतलब चैट जीपीटी पे आप सीधा सीधा लिखें तो आपको ये पूरे का पूरा आ जाएगा, और हम इस पे मजीद डिस्कशन भी कर सकते हैं, but I think it's fine now. और hopefully this is enough for this thing जिसके ऊपर हमने GMM पे काम किया। अभी मैं यहाँ से रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ।